Hello hi everyone, welcome back to my channel. और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Pond's white beauty B B cream. आज का makeup हम इसी के साथ करने वाले हैं, बिना किसी फाउंडेशन के। हम कैसे बीबी क्रीम के साथ अपना पूरे फेस का makeup कर सकते हैं, आज की वीडियो इसी टॉपिक पर होने वाली है। चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये ब्यूटी ब्लेंडर है। सबसे पहले आप ब्यूटी ब्लेंडर को अच्छे से पानी में कुछ टाइम के लिए भिगो कर रख दें। कभी भी ब्लेंडर को ऐसे यूज़ नहीं करना चाहिए, उसे हमेशा पहले गीला कर लें और गीला करने उसे कुछ टाइम पहले ही आप भिगो कर रख दें और फिर उसके बाद इसका पूरा पानी निचोड़ लें। बिल्कुल इसके अंदर पानी नहीं रहना चाहिए, नहीं तो आपका makeup बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। इसके बावजूद भी अगर आपको लगे कि इसके अंदर पानी है तो आप एक कॉटन का कपड़ा लीजिए, उसके अंदर इसको दबा कर रखिए। जितना भी पानी होगा वो कॉटन का कपड़ा अपने अंदर सोख लेगा। आप देख सकते हो यह बिल्कुल सूख चुका है, इसके अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं है। अब ये रेडी हो चुका है बिल्कुल। सबसे पहले आप अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लीजिए, क्लींजर से या फिर किसी भी फेस वॉश से आप अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लीजिए। उसके बाद आप मॉइस्चराइज़र यूज़ कीजिए, कोई भी मॉइस्चराइज़र जो आपके पास हो। मेरे पास निविया का है मॉइस्चराइज़र तो काफ़ी है, लेकिन ये मुझे बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैं यह मॉइस्चराइज़र यूज़ करूँगी। मॉइस्चराइज़र अप्लाई हमने कर लिया है और उसको कुछ टाइम हो भी चुका है। अब हम अप्लाई करेंगे पॉन्ड्स बीबी क्रीम। यह बिल्कुल आपको फाउंडेशन का ही टच देने वाली है, फाउंडेशन का ही लुक आपका होने वाला है। ये मैंने बीबी क्रीम ले ली है। अब हम ब्लेंडर से इसको ब्लेंड करेंगे अच्छे से।
मैं फेस फेस का करके दिखा रही हूँ। अगर आप कभी भी अपने फेस पर makeup अप्लाई करोगे, अपने किसी पार्टी वगैरह या फंक्शन वगैरह के लिए रेडी हो रहे हो, तो आपको नेक का एरिया बिल्कुल भी अवॉइड नहीं करना है। वो उसका जो नेक का makeup होगा वो बिल्कुल फेस के makeup से मैच होना चाहिए, क्योंकि फिर वो अलग अलग दिखेगा, ऐसा लगेगा जैसे भाई किसी ने कुछ अलग से फेस पर किया हुआ है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, बेस आपको नेक एरिया को अवॉइड नहीं करना है। मैं आपको सिर्फ फेस का makeup बीबी क्रीम से करके दिखा रही हूँ, तो इसलिए मैं नेक को अभी अवॉइड करूँगी। जिनकी स्किन ऑयली है वो लूज पाउडर ज़रूर यूज़ करें, क्योंकि इससे आपके फेस का जो makeup makeup है वो फैलता नहीं है। चाहे आपको कितने भी पसीना आए या फिर कुछ भी हो, वो फैलता नहीं है। बिल्कुल आपका जैसा आपने makeup किया वो आपके फेस पर टिका रहता है। तो मैं लैक्मे का यूज़ कर रही हूँ लूज़ पाउडर। आप देख सकते हो मैंने अच्छे से लूज़ पाउडर को भी डैप डैप वाली पोजीशन में अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। इसके बाद मैं यूज़ करूँगी सिवाना का ब्लश। आप देख सकते हो ब्लश मैं यूज़ कर चुकी हूँ। मैं कोई कंसीलर वगैरह या फिर कंटूर वगैरह नहीं करने वाली हूँ, बस सिंपल लुक आपको दिखाने वाली हूँ। हम इसके बाद हम आई शेडो यूज़ करने वाले हैं। प्लाडियो की आई शेडो प्लेट है, ये छोटी सी है, इसमें फोर कलर दिए हुए हैं। इसकी वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने वह वीडियो नहीं देखी हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां से जाकर वह वीडियो भी देख सकते हो। तो मैं शेड यूज़ करने वाली हूँ कॉफ़ी, ये कॉफ़ी कलर है। अब उसके बाद हम यूज़ करेंगे काजल। काजल में आइकॉनिक लैक्मे का काजल है ये। हम लिपस्टिक यूज़ करेंगे। यह लिपस्टिक ब्यूटी बेरी की है और फोर्टीन इसका शेड है। ये हमारा makeup रेडी हो चुका है। ये हल्का फुल्का makeup है जो मैंने अभी आपको करके दिखाया है, ओनली बीबी क्रीम के साथ और लूज पाउडर, काजल, लिपस्टिक। इसके अलावा कुछ भी यूज़ नहीं किया है। आप देख सकते हो ये मेरा फाइनल लुक है। आई शेडो भी आप देख सकते हो, बिल्कुल लाइट मैंने आई शेडो यूज़ की है।
भी आपको अच्छा लगे, आप अपना आई शेडो लाइट भी रख सकते हो या फिर डार्क भी रख सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैंने बिल्कुल लाइट makeup आपको करके दिखाया है। बीबी क्रीम के साथ आप ऐसे makeup कर सकते हो, कहीं भी छोटे मोटे ओकेशंस वगैरह पर जाना हो तो। आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और जो भी मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, कुछ नया कंटेंट आपके लिए लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching, bye bye everyone.